Welcome to session जितने भी नए स्टूडेंट्स आए हैं इस चैनल पे पहली बार आए हैं, सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे। सेशन आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी भी ऐसे एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश आती है या फिर आप अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हैं, मेरा नाम है Nimisha Bansal और आइए इंग्लिश को बहुत बहुत आसान बनाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं वोकेबलरी के साथ। आज का पहला शब्द है the very first word of the day is polarise करना। तो पोलराइज करना वर्ड कहाँ से बना? हमारे अर्थ पे दो पोल्स होते हैं, एक नॉर्थ पोल होता है और एक साउथ पोल होता है। नॉर्थ पोल और साउथ पोल कभी मिल नहीं सकते। नॉर्थ पोल और साउथ पोल हमेशा दूर दूर रहेंगे। तो वहीं से वर्ड बना पोलराइज करना, इसका मतलब है दो लोग जिनके ओपिनियंस बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहे हैं, वो दो लोग जो बिल्कुल ऑपोजिट हैं और उनको जो चीज़ बांट रही है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं पोलराइजिंग, बांटने वाला। तो समथिंग that causes disagreement, कोई चीज़ डिविसिव है, डिस्कॉर्डेंट है, मतलब लड़ाई करवा रही है, स्प्लिट कर रही है, बांट रही है, फैक्शनल है, ग्रुप्स में बांट रही है। एंटोनिम्स यूनिफाई कर रही है, एक साथ ला रही है, ब्रिज कर रही है, गैप को खत्म कर रही है, रिकंसाइल कर रही है, रिश्तों को सुधार रही है, कंसेंसुअल है, हर किसी की सहमति के साथ है। अब ये एक्चुअल में क्या है, ये V one plus I N G है, तो V one plus I N G को एडजेक्टिव की तरह भी यूज कर सकते हैं। तो जो कंट्रोवर्शियल डिसीजन था, जो ऐसा डिसीजन था जिसमें कंट्रोवर्सी थी, कोई कुछ कह रहा था, कोई कुछ कह रहा था, वो पोलराइजिंग था, वो बांटने वाला था कम्युनिटी के लिए। अगला वर्ड है रिटोरिक। इस पर जितने स्टार मार्क करने हैं कर लो, एग्जामिनर का फेवरेट वर्ड है। रिटोरिक का मतलब होता है कि आपने कोई स्पीच दी और वो स्पीच आपकी बहुत बढ़िया थी, मतलब ऐसी स्पीच थी कि लोगों ने क्या वाह भाई वाह, मतलब मजा आ गया, मतलब आपने अपनी बोलने के तरीके से, अपनी स्पीच से लोगों को इन्फ्लुएंस कर लिया, तो वो आपकी स्पीच को क्या बोला जाएगा, आपके उस आर्ट को क्या बोला जाएगा, रिटोरिक। डिक्शन बोलना, आर्टिकुलेशन प्रेजेंट करना, एलोक्वेंस, एलोक्वेंस में रूट वर्ड क्या है, लोक्वा। लोक्वा का मीनिंग क्या होता है, स्पीच। ओरेटरी मीन्स बहुत ही बढ़िया बोलने का आर्ट। एंटोनिम्स क्या हो गए, अब इसके एग्जैक्ट एंटोनिम्स तो कोई है नहीं, क्यों? क्योंकि खराब बोलने का आर्ट जैसा को तो कोई शब्द होता नहीं है, क्योंकि खराब बोलने का कोई आर्ट नहीं होता, बट थोड़े से आसपास के शब्द हैं जो देख लेते हैं। तो पहला वर्ड क्या है, ऑस्टेरिटी। ऑस्टेरिटी मीन्स आप बहुत स्ट्रिक्ट हो, मॉडेस्टी बहुत सादा तरीके से सादा हो, साइलेंस चुप हो, टेसिटर्निटी शांत हो। अच्छा, कुछ चीज़ें लोकुआ हमने पढ़ा, ये वर्ड्स एग्जाम में बहुत बार आते हैं, तो एक बार इनको देख लेना। लोक्वेशियस कौन होता है, जो इंसान बहुत बात करता है, टॉकेटिव होता है। इसी का एक सिनोनिम होता है गैरुलस। गैरुलस का मतलब भी क्या होता है, टॉकेटिव, और इसी का एक और सिनोनिम होता है वर्बोस। इन सारे शब्दों का मीनिंग क्या होता है, ऐसा इंसान जो खूब बातें करता है, जिसको बातें करने का बहुत ही ज्यादा क्या होता है, शौक होता है। इसके एंटोनिम्स होते हैं, एक होता है रेटिसेंट, और एक होता है टैसीटर्न। इन दोनों का मतलब क्या होता है? इन दोनों का मतलब होता है ऐसा इंसान जो चुप चुप रहता है। तो रेटिसेंट, सॉरी रेटिसेंट और taciturn are people who are quiet. ये पांच वर्ड्स एग्जाम में बहुत बार आते हैं और एक दूसरे में ही खेलते रहते हैं एग्जामिनर इन वर्ड्स के साथ। कभी किसी का सिनोनिम पूछ लेंगे, कभी किसी का एंटोनिम पूछ लेंगे। तो उसका जो रिटोरिक था, उसकी जो स्पीच थी, वो उतनी ज़्यादा कंपेलिंग थी। कंपेलिंग का मतलब यहाँ पे क्या है, इतनी ज़्यादा अट्रैक्टिव थी, इतनी बढ़िया थी, इतनी ज़्यादा कन्विंसिंग थी, जिससे कौन भी कन्विंस हो गए, that it convince, कि उसकी स्पीच ने कन्विंस कर दिया किसको, इवन the sceptics. Sceptics कौन होते हैं? जो लोग डाउट करते हैं, पीपल who doubt. तो जो लोग उस पर डाउट कर रहे थे वो भी उसकी स्पीच को देखने सुनने के बाद क्या हो गए, कन्विंस हो गए उससे कि भाई बंदा बात तो सही कर रहा है। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया, ये शब्द आपका नाउन है। चलो, अगला वर्ड है इम्पीड करना। इम्पीड करने का मतलब क्या होता है, किसी की प्रोग्रेस को रोकना। तो कोई इंसान आगे बढ़ रहा है, आपने क्या किया, उसकी प्रोग्रेस को रोक दिया। तो आपने क्या किया, उसकी प्रोग्रेस को इम्पीड कर दिया। To obstruct the progress of something, किसी चीज की प्रोग्रेस को रोकना। हैम्पर करना रोकना, इनहिबिट करना रोकना, थ्वार्ट करना रोकना, हिंडर करना रोकना, ब्लॉक करना रोकना, मीन्स किसी की प्रोग्रेस को आप आगे, उसको आगे बढ़ना ही नहीं चाहते, बढ़ना देना ही नहीं चाहते। एंटोनिम्स, आप उसको हेल्प कर रहे हो भाई बढ़ने में, असिस्ट कर रहे हो, हेल्प कर रहे हो, पोस्टर कर रहे हो, उसको सपोर्ट कर रहे हो, प्रमोट कर रहे हो, फैसिलिटेट कर रहे हो, हेल्प कर रहे हो, उसको एड कर रहे हो मीन्स हेल्प कर रहे हो, उसको स्टिम्युलेट कर रहे हो मीन्स उसको एनकरेज कर रहे हो कि भाई करना यार तू, प्रोपेल कर रहे हो, उसको पुश फॉरवर्ड कर रहे हो कि भाई तू करना। तो जो नैरो हॉलवे था, जो पतला सा रास्ता था, उसने हमारी प्रोग्रेस को इम्पीड कर दिया कि हम आगे ही नहीं बढ़ पा रहे थे। एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया, वर्ब हो गया। मैम एक स्टिमी वर्ड भी होता है, हाँ स्टिमी वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है बेटा। स्टिमी का मतलब भी क्या होता है, किसी की प्रोग्रेस को रोकना, किसी को क्या करना, रोकना। स्टिमी हो गया। एक थ्रॉटल होता है, थ्रॉटल का मतलब भी क्या होता है, रोकना किसी की प्रोग्रेस को। फिर कंटेन करना मीन्स रोकना, चेक करना मीन्स रोकना, कर्ब करना मीन्स रोकना। इन सारे, ये सारे शब्द भी कैसी टोन के होते हैं, नेगेटिव टोन के ही होते हैं। हाँ, स्पर करना मीन्स मोटिवेट करना, ये एंटोनिम हो गया। पार्ट ऑफ स्पीच बता ही दिया मैंने। अगले वर्ड पे आता था, next word is linchpin. Linchpin भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, तो कोई चीज किसी चीज की सबसे इंपॉर्टेंट है उसको क्या बोलते हैं, लिंचपिन। अब crucial, crucial means important element, जो इंपॉर्टेंट चीज है, चीज की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया, नाउन हो गया। की स्टोन है। अच्छा, इनडिस्पेंसिबल ये जो है ना, ये एडजेक्टिव है, इसको लिख लेना, इसका डायरेक्ट सिनोनिम नहीं है क्योंकि ये नाउन है, इनडिस्पेंसिबल is adjective. इसका मतलब क्या, something which is very important. तो इनडिस्पेंसिबल के आगे एलिमेंट लिख दो, या तो इनडिस्पेंसिबल एलिमेंट है, इंपॉर्टेंट है, बैकबोन है भाई, कॉर्नर स्टोन है, सबसे इंपॉर्टेंट है, मेन से स्टे है, इंपॉर्टेंट है।
एंटोनिम्स क्या हो गए? इनसिग्निफिकेंट है, कोई मामूली सा है, मार्जिनल है, कोई वैल्यू नहीं है, सेकेंडरी है, मतलब प्राइमरी के नीचे है, अनइम्पॉर्टेंट है, लेकिन ये सारे डायरेक्ट एंटोनिम्स नहीं है, सारे के सारे एडजेक्टिव फॉर्म्स के एंटोनिम्स हैं। अगर इन सबको डायरेक्ट एंटोनिम बनाना है तो इस सब के आगे कोई ना कोई एलिमेंट लिख दो। क्यों? क्योंकि ये सारे के सारे एंटोनिम्स हैं एडजेक्टिव फॉर्म में। हमेशा याद रखना, नाउन का सिनोनिम भी नाउन होना चाहिए, नाउन का एंटोनिम भी नाउन होना चाहिए। सिनोनिम और एंटोनिम हमेशा सेम पार्ट ऑफ स्पीच में होना चाहिए, जैसा कि वो वर्ड होता है। तो जो नए सेफ्टी रेगुलेशंस थे, रूल्स रेगुलेशंस थे, वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी हमारी वर्क प्लेस सिक्योरिटी की। अगला वर्ड एक्सेंचुएट। एक्सेंचुएट का मतलब क्या होता है? किसी चीज को एम्फेसाइज करना, किसी चीज के ऊपर जोर डालना, किसी चीज को बल देना। बल का मतलब क्या होता है? उसके ऊपर जोर डालना। तो आप किसी चीज को एक्सेंचुएट कर रहे हो मतलब उसके ऊपर जोर डाल रहे हो, एम्फेसाइज कर रहे हो। इंटेंसिफाई करना, एम्पलीफाई करना, हाईलाइट करना, इन्हेंस करना, स्ट्रेस देना, स्ट्रेस डालना, इसका मतलब उस चीज को हम फोकस कर रहे हैं, उस चीज को एम्फेसाइज कर रहे हैं। एंटोनिम्स क्या हो गए? कंसील, छुपा देना, रिड्यूस कम कर देना, डिमिनिश कम कर देना, मिटिगेट कम कर देना। तो जो सनलाइट थी उसने बढ़ा दिए वाइब्रेंट कलर, मतलब जो फूलों के इतने सुंदर सुंदर रंग थे, सनलाइट की वजह से वो और ज्यादा हाईलाइट हो रहे थे। कहाँ पे? गार्डन में। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? एक्शन की बात कर रहे हैं, वर्ब हो गया। अगला वर्ड है मूट। एग्जामिनर का अगेन फेवरेट वर्ड है। मूट का मतलब क्या होता है? किसी चीज को सामने लेके आना डिस्कशन के लिए, किसी चीज के ऊपर डिबेट करना, वाद विवाद करना मीन्स मूट करना। एक्शन की बात कर रहे हैं, फिर से वर्ब हो गया। तो प्रपोज करना, कंसिडर करना, इंट्रोड्यूस करना, रेज करना, मतलब आप एक टॉपिक रख रहे हो लोगों के सामने कि भाई चलो इस टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करते हैं। एंटोनिम्स क्या हो गए? कंक्लूड कर दिया, खत्म कर दिया, फाइनलाइज कर दिया, सेटल कर दिया, डिसाइड हो गया कि चलो फाइनल हो गया, अब कुछ नहीं है। तो the possibility of a company retreat, company के रिट्रीट की एक पॉसिबिलिटी किसके द्वारा सामने रखी गई? किस एचआर डिपार्टमेंट के द्वारा सामने रखी गई। रिट्रीट वर्ड का मीनिंग क्या होता है? एक तो रिट्रीट वर्ब की तरह यूज होता है, इसका मतलब होता है पीछे की तरफ जाना, है ना, री आ गया। रिट्रीट का मीनिंग क्या है? पीछे की तरफ जाना। एक रिट्रीट का मीनिंग क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल जैसे कुछ लोग ना आ, ऐसी जगह पे जाते हैं जहाँ वो रिलैक्स कर सकें, एंजॉय कर सकें, मेडिटेशन कर सकें, रेस्ट कर सकें, तो उसको भी क्या बोलते हैं? रिट्रीट। आपने बहुत बार देखा होगा, बहुत जगह ना जो पैम्पलेट्स आते हैं वेकेशन के, तो वहाँ पे लिखा होता है ब्यूटीफुल रिट्रीट, तो उस केस में रिट्रीट क्या होता है? नाउन होता है।
अगला वर्ड है एवर्जन। एवर्जन लास्ट में आई ओ एन लग रहा है, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? नाउन। एवर्जन मीन्स आप किसी चीज से नफरत करते हो तो उस नफरत की फीलिंग को क्या बोलते हैं? एवर्जन बोलते हैं। A strong feeling of dislike, बहुत ही ज्यादा नफरत करना। Disgust, hatred, antipathy, abhorrence means नफरत की फीलिंग्स होना। अच्छा, एंटीपैथी में रूट वर्ड क्या है? पैथोज। पैथोस का मीनिंग क्या है? फीलिंग्स। अच्छा, ये सारे रूट वर्ड्स मैं आपको बताती हूँ, ये सारे शब्द बताती हूँ, आप लोगों ने पढ़ रखे हैं ना ये सारे शब्द। ये vocab प्रोडिजी के चैप्टर वन और चैप्टर टू में सारे के सारे वर्ड्स दिए हुए हैं। हर किसी के लिए कंपलसरी कि कम से कम vocab प्रोडिजी का चैप्टर वन है चैप्टर टू तो पढ़ ही ले, जो जिसके पास है। एंटोनिम्स क्या हो गए? लाइकिंग, आप किसी चीज को पसंद करते हो, फॉन्डनेस आपको पसंद है, एफिनिटी आपका अट्रैक्शन है, एडमिरेशन आप उसकी तारीफ कर रहे हो। तो she has a strong aversion, spicy food को लेके उसके मन में क्या थी? घृणा थी, डिसलाइक था। अनवील, व्हील क्या होता है? घूंघट। ये क्या है? घूंघट, व्हील है। तो अगर अब अनवील कर दिया, घूंघट उठा दिया, तो इसका मतलब क्या है? किसी चीज़ को आप सामने ले आए जो पहले छुपी हुई थी। तो किसी चीज़ को जो सामने लेके आए जो पहले छुपी हुई थी, that means unveil कर दिया। फिर से एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? वर्ब। सिनोनिम्स, डिस्क्लोज कर दिया, छुपा दिया, सॉरी डिस्क्लोज कर दिया, सामने ले आए, अनफोल्ड कर दिया, एक्सपोज कर दिया, डिस्प्ले कर दिया, रिवील कर दिया। एक और वर्ड होता है जो बहुत बार एग्जाम में आता है, डाइवल्ज कर दिया। डाइवल्ज का मतलब क्या होता है? लोगों के सामने ले आए। एंटोनिम्स, कंसील कर दिया, छुपा दिया, हिडन, ऑब्सक्योर, क्लैरिटी खत्म कर दी, क्लोक्ड कर दिया, छुपा दिया। तो कंपनी का जो न्यू लोगो है वो दिखाया गया एनुअल मीटिंग के दौरान। पार्लेज, डिस्कशंस जो होते हैं आपस में, बातचीत जो होती है, आपसी बातचीत जो होती है, उसको क्या बोलते हैं? Parleys, discussions. Part of speech क्या हो गया? नाउन। उसको याद कर लो, सबके हाथ में एक एक पार्ले जी का बिस्किट है। जब सब चाय लेके बैठे हुए हैं और पार्ले जी का बिस्किट डुबो डुबो के खा रहे हैं, तो आपस में क्या कर रहे होंगे? डिस्कशन कर रहे होंगे। ट्रिक है याद करने की, कुछ कुछ वर्ड्स की होती है। अच्छा, मैंने आप लोगों के लिए वीडियो स्टार्ट कर दिया, देखा आप लोगों ने? शॉर्ट्स की वीडियो मैंने आप लोगों के लिए डाली है वोकैबुलरी को याद करवाने की ट्रिक वाली से। कल वाली वीडियो कितने लोगों ने देखी? शॉर्ट्स वाली एक मिनट की है, बट वर्ड हमेशा के लिए याद हो जाएगा। चलो, पार्लेज क्या हो गए? Discussions, dialogues, diplomacy, consultations means बातचीत। एंटोनिम्स क्या हो गए? कॉन्फ्लिक्ट्स, लड़ाई चल रही है, स्टैंड ऑफ है, लड़ाई है, क्लैशेस हैं, डिस्प्यूट्स हैं, लड़ाई है। तो जो दो कंट्रीज हैं वो डिस्कशंस में इन्वॉल्व थी, जिससे कि जो बॉर्डर पे जो लड़ाई है वो शांतिपूर्वक डिस्प्यूट वो खत्म हो सके।
अगला वर्ड है ऑगरी। ऑगरी वर्ड का मीनिंग क्या होता है? आप ना कोशिश कर रहे हो कि आगे क्या होगा, ये बताने की कोशिश कर रहे हो कि आगे क्या आने वाला है। इसको ऑगरी को आगे से समझ लो, आगे ऑगे मीन्स आगे क्या होगा, भविष्यवाणी कर रहे हो। ओमेन, पोर्टेंट, हार्बिंजर, प्रेडिक्शन, आगे की बात अभी से बताने की कोशिश कर रहे हो तुम, भविष्यवाणी क्या है, ऑगरी है। पार्ट ऑफ स्पीच नाउन है। एंटोनिम सर्टेनिटी, भविष्यवाणी नहीं, आपको क्लैरिटी है, स्टेबिलिटी है, प्रिसिशन है कि वही होगा। तो जो डार्क क्लाउड्स थे जो होराइजन पे गैदर हो रहे थे, होराइजन क्या होता है, क्षितिज, जहाँ पे ऐसा लगता है लैंड और सी मिल रहा हो। जो डार्क क्लाउड्स वहाँ पे गैदर हो रहे थे उनको कैसे देखा गया, ऑगरी की तरह देखा गया। Were seen as an augury, एक साइन की तरह देखा गया कि एक स्टॉर्म है जो आने वाला है। इम्पेंडिंग मीन्स जो मंडरा रहा है और जो आने वाला है, something that is about to happen, उसको क्या बोलते हैं, इम्पेंडिंग। ईडियम्स पे आते हैं। ग्रे एरिया, ग्रे एरिया बड़ा ही प्यारा शब्द है, इसको आप थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट समझते हैं। तीन तरह के एरियाज होते हैं, एक होता है ब्लैक एरिया, एक होता है ग्रे एरिया, एक होता है वाइट एरिया। ब्लैक एरिया होता है जो आपको पता है हंड्रेड परसेंट रॉन्ग है, गलत है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई इंसान किसी इंसान का मर्डर कर दे तो ये क्या है, रॉन्ग है, तो उसको क्या बोलते हैं, वो चीज़ ब्लैक एरिया में है। वाइट एरिया होता है जो आपको हंड्रेड परसेंट पता है राइट है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर इंसान अगर फ्रूट्स खा रहा है तो किसी का मर्डर नहीं कर रहा, कुछ नहीं कर रहा, तो राइट है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ग्रे एरिया होता है जहाँ पे आपको पता नहीं है कि रॉन्ग है या राइट है, कुछ लोगों के हिसाब से रॉन्ग है, कुछ लोगों के हिसाब से राइट है, आपको नहीं समझ में आ रहा, जज करना बड़ा मुश्किल है कि क्या राइट है क्या रॉन्ग है, उस एरिया को बोलते हैं grey area. For example eggs खाना, it's a grey area, it is difficult to जज it is right और रॉन्ग। अगला है to put pen to paper, paper पे आपने पेन रख दिया मतलब साइन कर दिया, तो to sign a contract formally. On the table, कोई चीज टेबल पे है इसका मतलब डिस्कशन के लिए आ चुकी है, अब हमें उसको क्या करना है, डिस्कस करना है, something which is under discussion और कंसिडरेशन। फिर है स्लिप्ड ऑफ, किसी चीज के ऊपर से आपका बैलेंस चला गया, मतलब it slipped off you. Dusted off, इसका मतलब क्या, किसी कोई चीज थी जो बहुत टाइम से अनयूज थी, आपने उसके ऊपर से डस्ट हटाई, मतलब आप उसको यूज करने का प्लान कर रहे हो, कोई ऐसी चीज उसमें फिर से जान डाल रहे हो और उसको बहुत लंबे टाइम से निगलेक्ट किया गया था, इग्नोर किया गया था। टेक ऑफ, एक टेक ऑफ का तो मतलब होता है प्लेन टेक ऑफ करता है। प्लेन टेक ऑफ करने का मतलब क्या होता है, ग्राउंड को छोड़ के हवा में जाना, और दूसरा टेक ऑफ का मतलब क्या होता है, सक्सेसफुल हो जाना।